हेलो एब्रीवन, वेल्कम टो हिट रेसिपीज, आज हम बनाने जा रहे हैं बैंगलोर की फेमस आयंगार बेकरीज का ओपन मसाला ब्रेट टोस्ट, यह ब्रेट टोस्ट बहुत ही तेस्टी बनता है, स्पाइसी है, क्रंची है और इसकी फिलिंग कितनी हेल्दी है, इस को यह बहुत पसंद आये जैसा स्नैक है, इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक पैन में टे टेबल स्पून तेल गरम कर लिया है, जैसे यह तेल गरम होता है, अब हम इसमें एक टी स्पून राय के दाने मिला देंगे, राय के दाने चटक ने लग जाएंगे, तब हम इ 8-10 कड़ी पत्तों को finely chop करें रहे हैं और 2 हरी मिर्श चॉप करने हमने इसे d seed किया है आप इसे थोड़ी टाइम के लिए fry कर लीजिए अब हम इसमें प्यास मिलाएंगि 2 MEDIM SIZE प्यास को finely chop कर के इसमें अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक ये प्यास का color अगर आप इस रेसिपी को बच्छों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च वप्स किप भी कर सकते हैं अच्छे से फ्राइ हो गया है अच्छी खुश्पू भी आ गई है अब हम इसमें गाजर मिलाएंगे एक कप गाजर को फाइनली ग्रेट करके मिला रहे हैं साती में एक तोड़ा लाइट हो गया है अब हम इसमें एक कपता गोबी को फाइनली ग्रेट करके मिला देंगे आप इसे स्लाइजर में भी ग्रेट करके मिला सकते हैं अब हम इसे एक मिनिट तक कुप कर लेंगे पता कोबी का क्रंच आता है टोस्ट में इसलिए हम इसे जादा नहीं प पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर, एक टीस्पून चाट मसाला पाउडर, और इसमें सबसे इंपोर्टेंट नमक स्वादानुसार मिला देंगे, इन सारी चीजों को हम वेजटेबल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब बारी आती है इसमें और एक मशी न हो जाए, आप देख सकते जैसे जैसे हम इसे पकाते जाएंगे, वैसे वैसे टमाटर बहुत ही जल्दी से सॉफ्ट और मशी हो जाएंगे, अब हम इसमें मिलाएंगे टमाटर केचप, 1.5 टेबल स्पून टोमेटो केचप को हम इसमें मिला रहे हैं, और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तोमेटो केचप में लाने से हमारी फिलिंग में बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा और बाइंडिंग भी बहुत अच्छी आजाएगी अब फाइनली इसमें खुश्बू और फ्लेवर के लिए दो टेबल स्पून फ्रेश धनिया की पति मि लाकर हम इसे एक फाइनल मिक्स दे देंगे और हमारी फिलिंग तयार है आप देख सकते कि कलर्स भी कितने बढ़िया आए है और फिलिंग का टेस्ट भी बहुत अच्छा है तयार फिलिंग को साइड में रख देंगे और एक दोसा तवा या फिर एक फ्लैट नॉन स्टिक घरम कर लेंगे गरमहश पे थोड़ साब दालेंगे जैसे ही बटर मैल्ट होता है उसके उपर वाइण ब्राउन बेग्र कीस रख लेंगे उपर से भी थोड़ा बटर उसके ऊपर देंगे इससे हम तब तक टोस्ट करेंगे जब तक ये नीचे से थोड़ी सी इन अर गोन र crispy होगी हम इसे flip कर देंगे अब इस साइड़ पे हम इस तरह से mixture डाल देंगे और इसे evenly spread कर लेंगे हमें मिकienia को evenly और trainee separate करना है ना बहुत जादा और ना बहुत कम हमने mixture को अच्छे से spread कर लिया है और अब हम तब तक wait करेंगे जब तक की नीचे से भी toast crisp ना हो जाए एक दू मिनिट के बाद नीचे से भी toast crisp हो चुका है अब हम इसे तवे से निकाल देंगे बाकी filling के साथ भी हम इसी तरह से toast बना के तयार कर देंगे और जैसे ये बनता है इसे स्लाइस करके सर्फ कर देंगे क्योंकि हम इसे रखेंगे तो ब्रेड नीचे की सौगी हो जाएगी और इसका टेस्ट इतना बड़िया नहीं आएगा अगर आपने भी बच्पन में बैंगलो स्टाइल आएंगार टोस्ट को बहुत इंजोई किया है तो इस टोस्ट को जल्दी से बनाईए और अपने बच्पन की यादों को ताजा कीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा चानल को भी सब्सक्राइब भीजे थैंक यू